हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Research Methodologies and Methods का एक ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक। ये बहुत ही छोटा टॉपिक है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है बहुत। ये टॉपिक है Feminist Approach, यानी कि हमारा जो Feminist method है या फिर Feminist approach है, इस चीज़ को आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज इस क्लास में हम कौन सी कौन सी चीज़ों को स्टडी करने वाले हैं। हम पहले देखेंगे कि Feminism क्या है, Feminist Approach क्या है, Feminism क्या है। फिर देखेंगे stages of development of feminist approach. Feminist approach किस किस लेवल पर कौन सी कौन सी स्टेजेस के द्वारा हमारी आगे बढ़ी है, हमारा वर्ल्ड में किस तरीके का इनका डेवलपमेंट रहा है। फिर देखेंगे कुछ features of feminist method, feminist approach के क्या क्या मेन फीचर्स है, वो सारे चीज़ें। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को Like और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Feminism है क्या। Feminism एक ऐसा फिलोसॉफी है जहाँ पर वोमेन और उनके कंट्रीब्यूशन को वैल्यू दिया जाता है। ये मेनली एक ऐसा पर्सपेक्टिव है, ये ऐसा थॉट प्रोसेस है जहाँ पर हम वोमेन्स को, उनके कंट्रीब्यूशन को वैल्यू देते हैं। हम जानते हैं हमारा जो पिछले वाले सोसाइटी था या फिर पिछले वाले जो जनरेशन्स थे वहाँ पर वोमेन्स को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दिया जाता था, उनको कंजर्वेटिव तरीके से ही रखा जाता था, उनको बाहर नहीं जाने दिया जाता था, उनका वैल्यू कम था। लेकिन ये Feminism एक ऐसा तरीके का फिलोसॉफी है जो वोमेन के कंट्रीब्यूशन को वैल्यू करता है, वोमेन्स को वैल्यू करता है। Feminist कौन हो सकते हैं? हम अगर ऐसे ही जनरली सोचे तो शायद लगेगा कि फेमिनी, Feminism या फिर feminist जो है वो सिर्फ लड़कियां होंगी। नहीं, ऐसा नहीं है। Feminist हमारे लोगों में से पॉपुल-, ये पूरा पॉपुलेशन में से कोई भी लोग हो सकते हैं। ये मैन हो सकते हैं, वोमेन, गर्ल, बॉय, ये कोई भी इंसान हो सकता है Feminism जो वोमेन के कंट्रीब्यूशन को और वोमेन्स को वैल्यू करे। ये Feminism को हम एक मूवमेंट की तरह देख सकते हैं। ये ओरिजिनली एक मूवमेंट ही है, ये एक रिवोल्यूशनरी थॉट प्रोसेस है जहाँ पर वोमेन और मैन को इक्वल देखा जाता है, इनके बीच में कोई फ़र्क नहीं किया जाता है। ये लोग जो feminist लोग हैं, ये लोग वर्ल्ड को बाउंड्रीज से डिवाइड नहीं करते हैं। ये लोग दोनों को, जो मैन है वोमेन है, वो सारे लोगों को एक जैसे देखते हैं और उनका कंट्रीब्यूशन को इक्वली वैल्यू करते हैं।
ये feminist जो है ये मेनली क्या देखते हैं? इनका सोचना तो है कि हम दुनिया को अलग नहीं करेंगे, लेकिन ये लोग मेनली बेसिकली क्या सोचते हैं? ये लोग सोचते हैं कि हमारा जो दुनिया है यहाँ पर मेनली जो मेंस है वो डोमिनेट कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि ये जो मेन है ये डोमिनेट ना करे, ये जो अनइक्वलिटी है ये ख़त्म हो जाए। हमारे अंदर जो जेंडर गैप है ये जेंडर गैप वो लोग ख़त्म करना चाहते हैं। वो ऐसा चाहते हैं कि मैन और वोमेन को एक साथ एक ही तरीके का सारे राइट्स मिले, कोई सुपीरियर ना हो और किसी को कोई हानि ना पहुंचे। इसीलिए वो चाहते हैं कि वोमेन का जो पहले वाला रोल है वो एबोलिश हो जाए और वोमेन को इक्वली वैल्यू दिया जाए। हम हमारे सोसाइटी में बहुत सारे टाइप्स के feminist देखते हैं। इसमें से जो इम्पोर्टेंट है वो है रेडिकल feminist, मार्क्सिस्ट feminist और लिबरल feminist. रेडिकल feminist कौन है? जो एकदम ऐसा सोचते हैं कि हमारे दुनिया में वोमेन्स को ऑप्रेस किया जा रहा है, उनको कोई राइट्स मिल नहीं रहा है, इसी तरीके के जिनका रेडिकल थॉट प्रोसेस है, जो एक्सट्रीम तरीके से सोचते हैं। फिर मार्क्सिस्ट, मार्क्सिस्ट जो ऑपरेशन को ऑपरेशन की बात करते हैं और क्लास डिफरेंसेस की तरह ही Feminism को देखते हैं। फिर आते हैं लिबरल, जो थोड़े बहुत लिबरेट है कि नहीं, वोमेन के पास भी राइट है लेकिन और होना चाहिए। अब देखते हैं feminist जो अप्रोच है ये sociology में किस तरीके से डेवलप हुआ। हम सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से ही चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। हमारा जो ये Feminist approach है sociology में, ये मेनली 1970 से ही स्टार्ट होता है। उस टाइम पीरियड से ही Feminist approach का स्टार्टिंग होता है। पहले के ज़माने में ये मेनली हम तीन स्टेजेस में देखते हैं कि Feminist approach का डेवलपमेंट। पहला जो स्टेज है वहाँ पर हम देखते हैं कि जो एम्फासिस है वहाँ पर सिर्फ सेक्स डिफरेंसेस को दिया जाता था। यहाँ पर सेक्स के बेसिस पे जो रोल्स है और जो लोगों की बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी है इसके ऊपर ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जा रहा था। वो पहले के ज़माने में है, जो इनिशियल स्टेजेस में जब Feminism डेवलप हो रहा था उस टाइम पे सेक्स डिफरेंसेस को ही मेन बेसिस माना जाता था। फिर धीरे धीरे टाइम चेंज हुआ। उसके बाद जो सेक्स डिफरेंस है, सेक्स डिफरेंस के बदले में सेक्स रोल्स, फिर सोशलाइजेशन प्रोसेस और जेंडर के जो प्रोडक्ट्स है, सोशल अरेंजमेंट है, इन सारे चीज़ों के बारे में लोग बातें करने लगे। लेकिन उस टाइम पे भी लोग जेंडर के बेसिस पे ही अलग, जेंडर के नहीं सेक्स के डिफरेंस के बेसिस पे ही बात कर रहे थे। वहाँ पर जो फोकस था वो लोगों का सेक्स रोल्स और सोशलाइजेशन प्रोसेस पे था कि हमें सोशलाइजेशन प्रोसेस चेंज करना होगा ताकि हम सोसाइटी में हर किसी को इक्वल राइट्स मिले और इक्वली हर किसी को वैल्यू किया जाए और ट्रीट किया जाए। इसलिए सोशलाइजेशन प्रोसेस पर ही ज़्यादा ध्यान गया दिया गया था। फिर हम थर्ड स्टेज में देखते हैं कि थर्ड स्टेज में थोड़ा चेंज हो गया। जो सेक्स के बारे में, सेक्स रोल्स के बारे में बताते थे, सेक्स डिफरेंस के बारे में बताते थे, उस टाइम फ्रेम में आकर वो चीज़ जेंडर पे शिफ्ट शिफ्ट हो गई। उस टाइम पे लोग बोल रहे हैं कि लोगों को जेंडर के हिसाब से सोचना होगा, जेंडर के हिसाब से जो प्रिंसिपल्स है सोशल सिस्टम में उन सारे चीज़ों को हमें चेंज करना होगा। यहाँ पर हमें थोड़ा ध्यान रखना होगा, सेक्स और जेंडर ये दो चीज़ अलग अलग है। सेक्स होता है हमारे बायोलॉजिकल डिफरेंस जो हम जन्म से लेकर आते हैं, बॉय के अलग डिफर प्रॉपर्टीज़ होंगे और गर्ल्स के अलग फीचर्स होंगे। और जेंडर जो है वो हमारे हम सोशली पाते हैं, हम सोशल सिस्टम में रहते हैं और सोसाइटी हम पर सोशलाइजेशन के द्वारा जो चीज़ हमें सिखाती है वो होता है जेंडर। सेक्स बायोलॉजिकल होता है और जेंडर हमें सोसाइटी से मिलता है सोशलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा, हमारी परवरिश की वजह से हमें जो मिलता है वो होता है जेंडर। यहाँ पर थर्ड स्टेज में आके लोग इसी जेंडर के बारे में बात कर रहे थे कि नहीं, जो भी जेंडर है इस जेंडर को सोशली अवेयर करना होगा कि लोग जो ये जेंडर क्रिएट हो रहा है ये लोगों को बताना होगा कि नहीं, ये हमारे सोशलाइजेशन प्रोसेस के वजह से ही हो रहा है और इसको कम करना होगा। इसके ब, इसके बेसिस पे लोगों को ऑर्गेनाइज होना होगा, लोगों को अवेयर करना पड़ेगा, लोगों का जो एक्सपीरियंस है उस चीज़ को भी चेंज करना होगा। लोगों मेनली यहाँ पर बताया जा रहा है कि लोगों का जो थॉट प्रोसेस है उस थिंकिंग को चेंज करना होगा। अगर हमें सोसाइटी में इक्वलिटी लाना है और औरतों और मर्दों को इक्वल हक देना है तो हमारे जो थॉट प्रोसेस है उसको चेंज करना पड़ेगा। ये तीनों स्टेज को आप लोग थोड़ा अच्छी तरीके से स्टडी कीजिएगा। अब देखते हैं कि Features of feminist method, क्या क्या वो फीचर्स है जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे Feminist मेथड्स के हिसाब से। Feminist मेथड क्या कह रहा है? Feminist method Argues that research designs were based on men's experience. Feminist method कह रहा है कि जो भी रिसर्च डिज़ाइन है, हम यहाँ पर रिसर्च मेथोडोलॉजी के पर्सपेक्टिव से स्टडी कर रहे हैं, इसलिए हम रिसर्च मेथड डिज़ाइन की बात कर रहे हैं कि जो भी हम रिसर्च करेंगे वो सारे डिज़ाइन मेंस के एक्सपीरियंस के बेसिस पे ही तैयार किया गया है। हम जब भी sociology में कुछ स्टडी करेंगे वो सारे डिज़ाइन मेंस के हिसाब से ही तैयार किया गया है, क्योंकि वो लोग ही इसको स्टार्ट किए हैं। इसके वजह से जो औरतें हैं उनको रिसर्च करने में बहुत दिक्कतें हो रही है और उस मेथड में बहुत सारे चेंजेस की ज़रूरत है। फिर feminist sociology is against a separation and reification of a division between the public and private. यहाँ पर feminist sociology बोल रहा है कि वो लोग पब्लिक और प्राइवेट में जो डिवीजन है उसके बिल्कुल अगेंस्ट है, वो लोग इसको सेपरेट नहीं करना चाहते हैं। उनके हिसाब से पब्लिक और प्राइवेट सेम होना चाहिए, यहाँ पर अलग नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इसको हमें थोड़ा डीपली समझना होगा। हम जब भी किसी जगह पर जॉब करते हैं, जब अगर गवर्नमेंट सेक्टर हो यानी कि पब्लिक सेक्टर हो तो रूल्स रेगुलेशन अलग तरीके से होता है, और जब हम किसी प्राइवेट सेक्टर में या फिर कंपनीज में काम करते हैं तो वहाँ पर रूल्स रेगुलेशंस थोड़े अलग होते हैं मर्दों के लिए और औरतों के लिए। लेकिन हम अगर पब्लिक सेक्टर की बात करें तो वहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है औरतों को, औरतों को और मर्दों को सेम पे स्केल मिलता है, पैसा सेम मिलता है, रूल्स रेगुलेशन सबके लिए सेम है, अपॉर्चुनिटीज़ भी बराबर मिलती है। लेकिन ऑपोजिट में अगर हम प्राइवेट सेक्टर या फिर जो हमारा कंपनीज है वहाँ पर देखते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे जगहों पर हम देखते हैं कि औरतों को कम पैसा दिया जाता है और उनके ऊपर रूल्स रेगुलेशन भी बहुत सारे एक्स्ट्रा लगाए जाते हैं। ऐसे हम बहुत बार देखते हैं कि अगर कोई भी औरत प्रेग्नेंट हो जाए तो प्राइवेट सेक्टर से उनको निकाल दिया जाता है। ये सारे चीज़ों के अगेंस्ट feminist लड़ रहे हैं। यही feminist sociology का मूल सिद्धांत है कि ये जो पब्लिक और प्राइवेट है इनमें कोई भी डिफरेंशिएशन ना रहे। फिर हम देखते हैं कि feminist sociology recognise the diversity of gender statuses in the social order. Feminist sociology जो लोगों में जेंडर डिफरेंस है, जेंडर डाइवर्सिटी है, वो सारे चीज़ों को रिकॉग्नाइज करता है, मतलब समझता है। उनके हिसाब से ये जो जेंडर डिफरेंसेस है, ये जेंडर डिफरेंसेस नहीं होने चाहिए। लोगों के जो थॉट प्रोसेस में सोशलाइजेशन के वजह से जिस तरीके का थॉट प्रोसेस तैयार हुआ है, इन सारे चीज़ों में बहुत सारे चेंजेस की ज़रूरत है। इसलिए जेंडर स्टेटस हर दोनों, दोनों का, औरतों का, मर्द का और हर किसी का बराबर होने चाहिए। यही लिए, इसीलिए हम जब भी कोई भी रिसर्च कंडक्ट करते हैं तो हमें feminist की तरह भी सोचना चाहिए और feminist की जो थॉट प्रोसेस है उनको भी काम में लाना चाहिए।
यहाँ पर आज का जो क्लास है वो आप लोग ज़रा अच्छी तरीके से देखिएगा। यहाँ पर नोट्स भी है। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग चैप्टर है, ऐसे तो सिंपल है लेकिन फिर भी बहुत सारे वक्त हम ये कंफ्यूज कर जाते हैं चीज़ों को समझने में। तो चलिए आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।